तो जी राम राम, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं आपका दोस्त Rohit Lamba और जी उम्मीद आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, खुश होंगे। भाई आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत ही मशहूर पंजाबी और हरियाणवी कलाकार दोनों का मिक्सअप, उनके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। Uchana भाई का नाम आपने सुना होगा, उनका पूरा नाम भी बताएंगे भाई और उनकी पूरी बायोग्राफी बताएंगे इस वीडियो में हम आपको। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। जो Uchana भाई के फ़ैन और Badshah भाई के फ़ैन हैं उन लोगों के लिए बहुत ही खास वीडियो, और सभी लोग जो देख रहे हैं वो तो देखेंगे ही। भाई Uchana भाई का पूरा नाम अमित Uchana है, जो मैं बता देता हूँ आपको। Uchana Uchana सुना होगा आपने। अमित Uchana उनका पूरा नाम है। यूपी के एक ज़िले में वो बोर्न है, यूपी में पैदा हुए हैं वो। और भाई यूपी में पैदा होने के बाद उन्होंने पढ़ाई अपनी वहीं से की स्टार्टिंग की पढ़ाई। उसके बाद वो चंडीगढ़ आ गए कॉलेज टाइम में, और चंडीगढ़ से उन्होंने अपना कॉलेज पूरा किया। उसके बाद भाई 2006-7 में उन्होंने अपनी एक म्यूज़िक कंपनी लगाई खुद की, Uchana भाई ने। और उसी टाइम पे 2006-7 के टाइम पे Badshah भाई का भी स्ट्रगल का टाइम चल रहा था। उस टाइम उन्होंने भी मतलब स्टार्टअप किया था और गाने इतने हिट नहीं थे उस टाइम। तो दोनों ही स्ट्रगल टाइम था दोनों के लिए, अमित Uchana भाई के लिए भी और Badshah भाई के लिए भी। उसके बाद भाई दोनों की मुलाकात हुई ऐसे ही, और फिर दोनों में बॉन्डिंग अच्छी हो गई, गहरी दोस्ती हो गई दोनों में। तो आगे फिर साथ में काम करने लगे। उसके बाद भाई अमित Uchana और Badshah का एक नाम बन गया। दोनों ने बहुत सारे लाइव शो किए लगातार, ये दोनों ही इकट्ठे लाइव शो किए इन्होंने बहुत काफ़ी सारे। तो एक लाइव रिपोर्ट के थ्रू ऐसा ही बताया जाता है, ऐसा भी एक अनुमान है कि सबसे ज़्यादा लाइव शो करने वाले ये कलाकार हैं विदेशों में, और अलग अलग जगह जगह इन्होंने बहुत सारे लाइव शो किए हैं, यूएस, कनाडा और काफ़ी जगह पर इन्हीं दोनों ने लाइव शो किए हैं। तो भाई उसके बाद इनका अच्छा सिस्टम चला, ऐसे ही चार पाँच सालों तक बहुत ही अच्छा काम चला, लाइव शो वगैरह, गाने Badshah भाई के। अमित Uchana भाई ने गाने नहीं बनाए थे उस टाइम तक। उसके बाद भाई थोड़ी सी Uchana भाई की तबीयत बिगड़ी और थोड़ा सा बॉडी को मेंटेन नहीं रख पाए। इनके इंस्टाग्राम पर अगर आप जाएंगे तो आप देखेंगे इनके जो बीच में मोटे हो गए थे बहुत ज़्यादा और वेट बढ़ गया था। तो आप इनके इंस्टा पे जाके देख सकते हैं इनके बारे में ज़्यादा जानकारी, Badshah भाई और Uchana भाई के बारे में। अगर इनको पूरा स्टडी करना है आपको तो नीचे की पोस्टें जब आपको देखेंगे तो पूरा इनका स्ट्रगल टाइम और सब कुछ आप लोगों को दिखेगा। तो फिर मोटे हो गए दोनों ये Uchana भाई और ये। तो उसके बाद भाई इन्होंने फिर से मेहनत की, मेहनत नहीं छोड़ी। यही होता है भाई कि मेहनत जब तक आप करेंगे तब तक आपको फल ज़रूर मिलेगा। तो लगातार कंटिन्यूसली इन्होंने मेहनत की और बॉडी को फिर से मेंटेन किया। और मतलब भाई स्ट्रगल तो आपको पता है, दोनों नॉर्मल फैमिली से हैं, Uchana भाई नॉर्मल फैमिली से हैं, फिर उठे हैं। तो भाई मेहनत तो हर किसी को करनी पड़ती है, आपको पता है, दिन रात एक करने के बाद कुछ ना कुछ हासिल होता है। तो इसी के बाद लाइव शो इन्होंने दोबारा से शुरू किए अपने और लाइव शो का जैसे ही सिस्टम शुरू हुआ उसके बाद Badshah और Uchana भाई ने गाना बनाया। आपको पता है गाना आया था आ, कुछ टाइम पहले, कमाल है करके गाना आया था, आपने देखा होगा यूट्यूब पे, और अमित Uchana और Badshah भाई का वो गाना था। उसमें भाई वो गाना रातों रात वायरल हो गया और Uchana भाई को एक अलग पहचान दे दी उस गाने ने। लगभग 300 मिलियन व्यू उस गाने पर अभी हैं यूट्यूब पर, Badshah भाई के साथ वो गाना था। तो भाई उसके बाद इनकी लाइफ चेंज हुई और उसके बाद Uchana भाई लग्जरी लाइफ जीने लगे एकदम से। इन्होंने ऑडी वगैरह मेंटेन कर रखी है, गाड़ियों का शौक रखते हैं और गाड़ियां हैं इनके पास। तो भाई ये एक ख़ास बात है कि कोई भी सिंगर होगा या कोई भी आर्टिस्ट होगा पहले गाने में अपना बजट नहीं लगाएगा, लेकिन Uchana भाई ने पहले ही गाने में, काफ़ी सिंगर बोलते हैं कि हमने इतना बजट लगाया, इतना बजट लगाया, लेकिन शूट वगैरह से पता चल जाता है कि किस गाने में कितना बजट लगा है। तो कमाल है, कमाल है गाना जब आप देखेंगे तो भाई उसमें आपको लगेगा कि करोड़ों रुपए का बजट उसमें लगा है। पहले ही गाने में इतना रिस्क उठाना बहुत ही बड़ी बात है। तो भाई रिस्क उठाने से आपको पता है कि फिर फल तो मिलता ही है रिस्क उठाने का। तो उसके बाद इन्होंने इनका गाना आया कमाल है और उसमें रातों रात वायरल हो गए और रातों रात उस गाने ने किस्मत बदल दी। तो उसके बाद लग्जरी लाइफ जीनी भी शुरू कर दी इन्होंने। उसके बाद सफ़र लगातार इनका चल रहा है, लेकिन अभी 2021 में बड़े बड़े कलाकारों के साथ, बड़े बड़े फेमस आर्टिस्ट के साथ इनके काफ़ी सारे प्रोजेक्ट आने वाले हैं 2021 में, ऐसी खबर इन्हें मिली है, हमें मिली है। तो तीन दिन पहले आपने कपिल शर्मा शो देखा होगा, द कपिल शर्मा शो, उनको जानते ही हो आप लोग। तो उनके शो में भी एक सॉन्ग का टीजर लॉन्च करने के लिए Badshah भाई आए थे, आपने देखा होगा टॉप टक्कर। तो भाई उसमें भी Uchana भाई ने काम किया है उस गाने में। Uchana, Uchana भाई का गाना है वो टॉप टक्कर, उसका नाम भी लिया था उनका Badshah भाई ने कपिल शर्मा के शो में कि अमित Uchana भाई हैं अपने, उनका गाना है। तो ये बात भी है एक भाई कि Badshah भाई और Uchana भाई की बॉन्डिंग भी अलग से ही है, दोनों हमेशा एक साथ ही दिखते हैं आपको। इंस्टा पे अगर आप फोटो देखोगे या कुछ भी देखोगे कहीं पे भी तो दोनों एक साथ दिखते हैं और बॉन्डिंग बहुत ही अच्छी है। ऐसा ही लगता है कि जैसे दोनों सगे भाई हों, चाहे एक माँ के ना हो, लेकिन दोस्ती और बॉन्डिंग ऐसी है जैसे भाई भाई की तरह दोनों मिल के काम करते हैं। और आगे भी इन दोनों के बहुत बढ़िया बढ़िया प्रोजेक्ट अभी आने वाले हैं 2021 में, जिनकी अपडेट हम आपको देते रहेंगे। और भगवान ने चाहा तो बहुत जल्द उनका इंटरव्यू भी हम आपको दिखाएंगे। Badshah भाई की टीम से और Uchana भाई से हमारी बात चल रही है कि जल्दी हमारे चैनल पर उनका इंटरव्यू हम लें। तो कोशिश यही है कि जल्द से जल्द उनका इंटरव्यू आप लोगों से मिलवाया जाए। और आप लोग सवाल जवाब ज़रूर भेज दें कमेंट बॉक्स में, कभी भी हम उनका इंटरव्यू ले सकते हैं। तो आपके क्या सवाल हैं उनसे अगर हम मिलें तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को शेयर कर दें और ऐसी अपडेट के लिए, ऐसी बायोग्राफी के लिए, हरियाणा पंजाब की खबरें देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम ऐसे ही आपका एंटरटेनमेंट करते रहेंगे और हंसाते रहेंगे, गुदगुदाते रहेंगे जब तक आप लोग हमें देख रहे हो। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।